मेलो दोस्तों नमस्ते दायामी फूड में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रहे हूं पनीर करी सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन डिलाएं और लाइक शेयर कॉमेंट करना ना भूलें प्लीज सब्सक्राइब जरूर के लिए 200 ग्राम पनीर ले लिया है हमने इसको इस तरह काड़ लेंगे कि उसमें दो टमाटर पीस कर ले लिया धनिया पत्ती तेज पत्ती दो बारी कटा हुआ प्याज और एक हरी मिर्च पनीर फ्राय करने के लिए तेल कॉमने गर्म कर लिया इसमें थोड़ी से चुटकी बर हल्दी डालेंगे थाकि पनीर में जो है कलर अच्छे आए और पनीर में जो पानी रता है उसका छीटे भी ना पड़े इससे दो फाइदा होते हैं पनीर को हम फ्राय कर लेंगे तो मीडिया फ्लेम पर इसको प्राय करेंगे जढ़ा प्राय unwilling करेंगे हलका यह करेंगे हमारा पनीर फ्राय हो गया इसे हम यह प्लेट में निकाल लेंगे आप दूसरे बैच में भी बचा हुआ पनीर इसको इसी तरह प्राइब कर लेंगे इसको भी एक मिनिट के लिए इसी तरह प्राइब कर लेंगे इसको भी निकाल लेते हैं अब तेल में अदे चमठ जीरा डालेंगे मलेग ठेज पत्ता और $90-00 कट पेड्य ना भी तौर डालेंगे इसको जब तक तक भी ना हो जाये । आर शी तरह से और प्राइक कर लेंगे चलाते हूं इसको अच्छी तरह पका लेंगे हमारा प्याज लगभग बून गया है देखिए दोस्तों अच्छी तरह से बन गया है अब इसमें हम एक चमच लसन अदरक का पेस्ट डालेंगे आधी चमच हल्दी पॉर्डर एक चमच धनिया पॉर्डर आधी चमच कस्मेरी लाल मेर्ज आधी चमच तीखे के लिए मेर्ज पॉर्डर डालेंगे थोड़े से जीरा पॉर्डर थोड़ी सी काली मिर्च पौडर डाल कर अच्छी से इसको भून लेंगे हमारा मसाला भून चुका है देखिए तेल अलग होने लगा है मसाले अच्छी से पके हैं अब इसमें हम पिसा हुआ तमाटर डाल देंगे और इसको भी भून लेंगे इसको तब तक पकाएंगे जब तक कि इसे तेल अलग ना होने लगे ची तरह मिलाते हुए भूनेंगे यहां पर श्वाद के नुसार नमक डालेंगे नमक डालने से टमाटर जो जल्दी पकता है देखिए दोस्तो अब मारा मसाला भून चुका है तेल दिखाई बढ़ने लगा है मसाले भून चुके हैं अब इसमें गलास पानी डालेंगे और इसको मिला लेंगे मसाले को अची तरह थोड़ी से गराम मसाले डालेंगे इसको मिला लेंगे पनीर का जो है वह बहुत जल्दी ही पक जाता है मुश्किल से आपको इसको पनीर करी को पकने में 10-15 मिनट टाइम लेगा भूने हुए जो है फ्रा인지 cash की पणीर कि इसमें डाल देंगे के इसमें टायम नहीं लगता चाली है ज्यादा शमान की ज़रोत नहीं पढत tienes insights अच्छा पनीर से प्रकश को अनकर तियार है इसको तीन-चार मिनट के लिए घख कर मेडियाँ फिलेम पे पकाएंगे देखे दस्तो यह हमारा पनीर करी रेडी है अप ग्रेवी इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी दालेंगे और एक मीर्च जो काट कर हमने रखा था कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और गैस का प्लेम बंद करके इसको दो मिनट के लिए सित्रा ढग करेंगे मारा पनीर करी तैयार है बहुत ही सौर्ट पनीर बनकर तैयार हुआ है और बहुत जल्द ही बहुत कम समय में बनीगे इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे प्लेट में इसको हम इस पर दानिस करेंगे हरी धनिया से लाइक शेयर कोमेंट करना भूले प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें